तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, मू चेन ने जाई हाओ को तो परास्त कर दिया था, पर इस दौरान जैन किंग ने वुडन गार्ड को एक्टिवेट कर देता है। अब आगे, और गाइस मांगा में यहाँ से स्टोरी थोड़ी अलग है, इसलिए मैं ज़्यादा फोटोज़ फ़िलहाल तो यूज़ नहीं कर पाऊँ, और हो सकता है कि आज के बाद आपको शायद एक आधी हफ्ते Video नहीं मिले, क्योंकि मैं ट्रैवल कर रहा हूँ बाहर और किसी और के यहाँ वीडियोज़ बनाना थोड़ा मुश्किल होता है। जैसा रहेगा मैं आपको अपडेट भी कर दूँगा। आगे बढ़ते हैं। इधर मू चेन भी फ्यूरियसली इस वुड गार्ड को देख रहा था। सिचुएशन फिलहाल हाथ से निकलता जा रहा था और जैन किंग मू चेन और लुओली से कहता है, अब तुम्हें भी जाकर छिप जाना चाहिए। वुड पपेट इन पर एक बार फिर से अटैक करता है। मू चेन और लुओली अपने फाइटनिंग एबिलिटी की मदद से और साथ में स्पीड की मदद से इसे डॉज कर लेते हैं। और जब भी ये वुड गार्ड अटैक करता था, मान लो मूचेन वगैरह हट गए और इसका अटैक जमीन पर पड़ा, तो वहां पर क्रैक्स आ जाते थे और पूरा हॉल ही कांप सा जाता था। और उसके इस दौरान एक अटैक के शॉक वेव से ही मूचेन काफी पीछे जाके गिरता है और जब तक कि मूचेन खड़ा होता, वुड गार्ड एक फिस्ट अटैक इस पर फिर से लॉन्च कर देता है। पर तभी बीच में लुओली आकर अपने स्वॉर्ड ऑरा से इस अटैक को डिसॉल्व कर देती है। मूचेन अब समझ रहा था कुछ तो करना पड़ेगा, और इस दौरान इसकी नजर वुड गार्ड के ऊपर लगे हुए उस लीफ टैलिस्मैन पर पड़ती है। और एक चीज इसने फील किया था, जब भी जैन किंग हैंड सील चेंज करता था उसी हिसाब से वुड गार्ड एक्ट करता था। इधर लुओली मूचेन से पूछती है, क्या तुम ठीक हो? मूचेन फिलहाल हाँ में सर हिलाता है। उधर जैन किंग हंस रहा था। लुओली को इधर गुस्सा आता कि तुम्हें क्या लग रहा है, मैं इस वुड गार्ड के हेड को उड़ा नहीं सकती हूँ। और ये अपने लुओ सेन स्वॉर्ड को खोलने लगती है और एक पावरफुल स्वॉर्ड और ये बना करके जैन किंग की तरफ अटैक करती है। इधर जैन किंग फिर से हैंड सील चेंज करता है और वुड गार्ड उस अटैक की तरफ बढ़ता है और मूचेन फिर से देखता है, जैसे ही Zen king hand sign change करता है वो जो लीफ टैलिस्मैन वुड गार्ड के फोरहेड पर एक बार फिर से चमकता है। इधर लुओली ये अपने अटैक के बीच में थी, पर मूचेन इसे रोक देता है और इसे कहता है, इतना पावरफुल अटैक मत करो, बस तुम इसे थोड़ा देर डिले कराओ, बाकी मैं देख लेता हूँ। लुओली को समझ में तो नहीं आता पर इसका विश्वास मूचेन अलग ही लेवल पर था, तो ये मान लेती, पर फिर भी ये कहती है कि सावधान रहना, अगर तुम इंजर्ड हुए तो मैं किसी को छोड़ूंगी नहीं। मूचेन हंसता है और कहता है, ठीक है माइक पे, जैसा आप कहो। ये देख करके जैन किंग कहता है, मतलब तुम्हारे पास अभी भी इतना टाइम है कि तुम दोनों एक दूसरे में फ्लर्ट कर रहे हो। इधर लुओली अपने स्वॉर्ड अटैक से लगातार वुड गार्ड पर स्कार्स बनाने लगती। बाकी लोग जो कि वाइन्स में फंसे हुए थे वो बस इस बैटल को देख सकते थे। इधर एक बार फिर से ये वुड गार्ड एक पावरफुल फिस्ट अटैक मूचेन पर दे मारता है। फिर से बीच में लुओली आकर इसे डिसॉल्व कर देती और मूचेन शायद अब तैयार था, वो तुरंत ही अपने ड्रैगन स्टेप्स को यूज करता और इस मौके का फायदा उठाकर सीधा वुड गार्ड के हेड की तरफ बढ़ता है। पर इस समय वुड गार्ड भी इसे सेंस कर चुका था। ये तुरंत अपने बड़े मुंह को, को खोलता है और मूचेन एक लाइट बीम से अटैक कर देता है, पर मूचेन अपने ब्लैक पगोड़ा को एक्टिवेट कर देता है और जैसे वो बीम अटैक इसके पगोड़ा से टकराता है, एक डिंग करके आवाज आती है।
और मूचेन इधर एक ब्लैक पेपर बाहर निकालता है, जिसकी एनर्जी काफी मिस्टीरियस थी। वुड गार्ड अब समझ चुका था, पर तभी भी लुओली से ब्लॉक कर रही थी। इधर वुड गार्ड एक पावरफुल फिस्ट अटैक मूचेन पर फिर भी दे मारता है और मूचेन एक जायंट पिलर से जाके टकराता है। और इस दौरान मूचेन ने अपने पाम पर वो जो लीफ टैलिस्मैन था वो निकाल लिया था। मूचेन की हालत काफी खराब थी, ये खून की उल्टी कर रहा था। अगर इसका लाइटनिंग गॉड फिजिक नहीं होता तो शायद ये मारा भी जाता। लुओली का चेहरा अलग ही समय दिख रहा था। अचानक से ये गायब होकर मूचेन के सामने प्रकट होती है और ये मूचेन से कहती कि वो जब अटैक आ रहा था तुमने उसे डिसॉल्व क्यों नहीं किया? वो अटैक इतना भी तो पावरफुल था नहीं कि तुम उसे डिसॉल्व नहीं कर सकते थे। इधर जैन किंग हंस रहा था। मूचेन खून को पोंछता है और ये भी एक स्माइल जैन किंग की तरफ देता है और कहता है कि क्यों ना तुम अपने वुड गार्ड को एक बार फिर से एक्टिवेट कर दो। जैन किंग इसका चेहरा बदल जाता है। अब ये अपने हैंड सेल्स तो मूव करता है पर डिवाइन गार्ड एक्टिवेट ही नहीं होता है। जैन किंग अब गाली देने लगता है कि तुमने क्या किया। मूचेन हंस के कहता है ज्यादा कुछ नहीं, वो जो लीफ सिंबल था उसे मैंने सील कर दिया है। अब जब डिवाइन गार्ड को दिखाया जाता है तो उसका वो जो लीफ मार्क था वहां पर एक ब्लैक सिंबल को देखा जा सकता था। तो जैन किंग का सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड यह हार चुका था। और इस सीन को देख टांग मीर, जाओ युवान, जू हुआंग और बाकी एक चैन की सांस लेते हैं। लुओली भी समझ चुकी थी कि मूचेन ने भी क्या किया है। और इधर मूचेन लुओली के हाथ को तो पकड़ के था और ये सोच रहा था कि पावर लेवल अब बढ़ाना पड़ेगा, शुरुआत में इतनी दिक्कत हो रही है, कैसे भी करके Human Body Disaster जल्दी से जल्दी पार करना पड़ेगा। पर लुओली इस समय जैन किंग को एक लुक देती है और कहती है अगले बैटल में फिलहाल तुम्हें पार्टिसिपेट करने की जरूरत नहीं, मैं इन्हें देख लूँ। इस दौरान इसके चेहरे पर एक ब्लश था और ये कहती है मैं तुमसे पता नहीं क्यों इतना ज्यादा प्यार करती हूँ और कहती है साथ चुपचाप बैठे रहो, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूँ। मुझे अब कुछ कर भी नहीं सकता था, बस हाँ में सर हिला देता है। इधर लुओली कहती है टेंशन मत लो, मैं यूं गई और यूं आई, क्योंकि फिलहाल फ्यूचर जो क्वीन है अपनी लुओ गॉड क्लैन की काफी गुस्से में थी। और लुओली का एक नेचर था, वो नॉर्मली जब तक मूचेन रहता था अपने पावर को दिखाती नहीं थी, पर अब समय था। लुओली जैन किंग इधर इसके सामने आता पर ये इसको कुछ बोलती नहीं और सीधा अपने लुओ गॉड स्वॉर्ड को बाहर निकालती। लुओ स्वॉर्ड इस समय वाइब्रेट कर रहा था और उसमें से एक हमिंग साउंड भी प्रोड्यूस होता है। इधर जैन किंग जो स्पिरिचुअल एकेडमी के बाकी चार साथी थे उन्हें कहता है कि इस लड़की को हरा दो, इस तरह से तुम जाई हाओ का बदला ले सकते हो। अब ये चारों इसकी बात मानकर लुओली की तरफ बढ़ते हैं और अपने अपने पावरफुल ऑरास को यूज करते हैं। जैन किंग के पास टोटल नौ लोग थे, इसका टीम के पांच लोग और वो चार लोग। तो इसे विश्वास था कि लुओली कितनी भी पावरफुल हो नौ लोगों को अकेले तो नहीं हरा पाएगी। लुओली कुछ बोलती भी नहीं, ये बस अपनी आंखें बंद कर लेती और इसके हाथ से ब्लडी पैटर्न अब लुओ गॉड स्वॉर्ड में ट्रांसफर होने लगते हैं। और जो फिलहाल का स्वॉर्ड ऑरा था वो खतरनाक था, पर जैन किंग और इसके बाकी साथी इस समय सोचते भी नहीं और चारों तरफ से लुओली को घेर लेते। अब इधर जैसे जैसे लुओ स्वॉर्ड का ऑरा बढ़ता है लुओली का भी चेहरा पेल हो जाता है। लुओली जिसकी आंखें बंद थी वो फाइनली खोलती और ये जो स्वॉर्ड ऑरा था एक स्वॉर्ड लोटस में बदल जाता है जो कि काफी चमक रहा था और सौ मीटर की रेंज में फैला होगा। मूचेन भी पहली बार इस अटैक को देखा था। ऐसा ये भी फील कर रहा था मानो इसकी बॉडी इस ऑरा से ही कोल्ड होने लगी हो। लुओली इस अटैक को लॉन्च कर देती है और बस स्पेस को हल्का सा टैप करती है और ये जो स्वर्ण लोटस था इसमें कई पंखुड़ियां थी, तो ये पंखुड़ियां फैलने लगती और इसमें से दस स्वर्ण लोटस के पंखुड़ियां बाहर निकलते हैं, मानो ये दस अटैक हो। जैनकिंग चिल्लाता है कि पूरा पूरा पावर यूज करना। अब सभी अपने पावरफुल अटैक्स यूज करते हैं, जैसे एक ने वुडन डिवाइन स्पीयर, दूसरे ने फिस्ट ऑफ होली लाइट, किसी एक ने हेवनली पाइन डिवाइन पाम। अब सभी के अटैक लुओली के अटैक से टकराते हैं। पर बड़ी बात यह थी कि स्वर्ण लोटस पेटल्स के अटैक को ये डिसॉल्व भी नहीं कर पा रहे थे और डर इनके चेहरे पर देखा जा सकता था और थोड़े ही समय में चारों तरफ से खून की उल्टी करते हुए इन लोगों को देखा जा सकता था और ये चीख रहे थे पूरी तरह से। पर लुओली अभी भी संतुष्ट नहीं थी, शायद इसके स्वर्ण लोटस पेटल्स ने उस लेवल का पावर दिखाया नहीं था। जैनकिंग इसे ब्लॉक कर दिया था। इसे भी फिर भी लगा नहीं था कि इसका अटैक यानी इस लुओली का अटैक इतना ज्यादा पावरफुल होगा। जैनकिंग क्योंकि स्पिरिचुअल एनर्जी डिजास्टर पार कर चुका था, इसीलिए यह बच भी जाता है। अब ये जो नौ पेटल्स थे ये वापस आते हैं और रोटेट करके जाई हाओ को घेर लेते हैं, सॉरी जैन किंग। अब जैन किंग भी सोचने लगता है एक को मैं ब्लॉक कर पा रहा था और नौ अभी भी और आ गए। ये तुरंत ही अपने ग्रीन ऑरा को रिलीज करता है और जैन किंग अपने बॉडी के आसपास एक प्रोटेक्टिव शील्ड बना लेता है और ये स्वॉर्ड पेटल्स लगातार इसके डिफेंसेस पर अटैक कर रहे थे। और जैन किंग चिल्लाता है कि अगर मुझे ट्रेजर नहीं मिला तो मैं किसी को नहीं लेने दूंगा। और ये कई सारे अब हैंड सील्स बनाता है और अपनी ऑरा से यहाँ पर जो जायंट पिलर्स थे एक के बाद एक उन पर अटैक करने लगता है। इस समय पिलर्स के आसपास कुछ ट्री सिंबल्स को देखा जा सकता था जो काफी तेजी से बड़े होने लगते हैं। टांग मिये, जाओ युवान, ये लोग अब उस वाइन से तो फ्री हो जाते हैं, पर इस समय उस प्रेशर के कारण ये खून की उल्टी करने लगते हैं और ये जो जायंट हॉल था इसके वजह से अब ये पूरी तरह से कोलैप्स करने लगा था। मू चेन अब इधर लुओली के बगल में आता है। जू वांग फेंगयांग भी अब इनकी तरफ आ जाते हैं और पूछते कि करना क्या है। मू चेन अब सोचता है, इस दौरान इसकी नजर वुड गार्ड पर जाती है, शायद यह यहाँ का यही डिवाइन ट्रेजर था। ये गार्ड के बगल में प्रकट होता है और इसे अपने ब्रेसलेट में रखने की कोशिश करता है, पर ये कर भी नहीं पा रहा था। गुस्से में ये अपने लाइटनिंग गॉड फिजिक को एक्टिवेट करता है और ये डिवाइन गार्ड का हाथ पकड़ लेता है। पर ये जो डिवाइन गार्ड था इसका वेट भी काफी ज्यादा था। लाइटनिंग गॉड फिजिक एक्टिवेट करने के बावजूद मूचेन इसे संभाल नहीं पा रहा था। लुओली, जुवांग वगैरह भी अब मूचेन को सपोर्ट करते हैं और ये पांचों इस गार्ड को लेकर यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। बाहर आते ये जो जायंट हॉल था ये पूरी तरह से कोलैप्स कर जाता है, पर इस बार जहां पर ये आते हैं ये कुछ अलग जगह था। इस दौरान लुओली काफी खुश थी कि अगर इस डिवाइन गार्ड को मैं एक्टिवेट कर ली तो कोई भी बंदा जो स्पिरिचुअल एनर्जी डिजास्टर लेवल पर भी हो वो हमें हरा नहीं पाएगा। पर एक मेथड है शायद इसका कंट्रोल करने का, मे बी वो जैन किंग जानता होगा। पर मूचेन कहता है अगर वो कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। ये डिवाइन गार्ड अभी भी एक मिस्टीरियस वुडन आर्मर पहन के था। मूचेन अब इसके जो लीफ टैलिस्मैन था उसको निकालने जाता है, पर जैसे ही उसे टच करने जाता है वहां से हम करके आवाज आती है, पर मूचेन इसे निकाल ही लेता है। अब इस टैलिस्मैन पर मूचेन जैन किंग के मार्क को फील करता है और मूचेन को अब ये भी पता चल जाता है कि इसके अंदर एक स्पिरिचुअल एरे मास्टर का साइन है।
और ये अपने ब्लैक फ्लेम को बाहर निकालता है और इस पर अपना एक सिग्नेचर करने लगता है। जैन किंग के मार्क को अब ये हटा चुका था, पर ये रून थोड़ा डैमेज था क्योंकि मू चेन ने जब पहली बार जैन किंग इसे लेके भाग रहा था तो इसे डैमेज कर दिया था। इधर मू चेन इस गार्ड के आर्मर को देखता है जो कि शायद एक पीयरलेस रैंक का स्पिरिचुअल आर्टिफैक्ट था, तो ये इसे लुओली को दे देता है। लुओली इसे लेकर एक स्माइल देती है और ये रिजेक्ट भी नहीं करती है। अब ये जो डिवाइन गार्ड था इसके पास कुछ और आइटम थे, उसके हाथ में एक टोकन था और मू चेन इसमें से एक पेक्यूलियर सेंसेशन फील करता है। शायद ये यहाँ पर जो भी लोग पहले रहते थे उनका एक इंपॉर्टेंट ट्रेजर रहा होगा। अब मू चेन जैसे इस टोकन को लेने जाता है, टोकन में से एक ग्रीन लाइट बाहर निकलता है और मू चेन को ये एनर्जी आगे बढ़ने ही नहीं दे रहा था। मू चेन इधर लाइटनिंग फिजिक को एक्टिवेट करता है कि कैसे भी करके मैं इसे उठा लूं और धीरे धीरे लाइटनिंग पावर के कारण ये जो ग्रीन एनर्जीज थी ये अब गायब होने लगती है और फाइनली मू चेन इस टोकन को उठा लेता है। पर तभी इस टोकन में से एक ग्रीन लाइट निकलकर मू चेन के फोरहेड की तरफ लाइटनिंग स्पीड से बढ़ता है और मू चेन कुछ करता भी नहीं क्योंकि इस लाइट में कोई किलिंग इंटेंट नहीं था। अब जैसे ही लाइट इसके माइंड में एंटर करता है इसे कुछ मैसेज और ड्राइंग्स देखने को मिलते हैं और फिलहाल इसे एक जगह भी देखने को मिलता है जो कि काफी बड़ा था और ये जगह एक स्पेशल वुड से बना हुआ था और ये इसी जगह का सीन था पास्ट में जब ये जगह पूरी तरह से सुरक्षित रहा होगा और ये डिस्ट्रॉय नहीं हुआ होगा तब का। और ये इस जगह को देख रहा था, अचानक से इसकी नजर माउंटेन पर पड़ती है जहां पर बहुत प्रकार के ट्रेजर्स भी थे और वहां पर इसे एक अलग सा पौधा दिखता है जो कि लिंगजी के समान लग रहा था। लिंगजी शायद एक पौधे का नाम, पर ये नॉर्मल लिंगजी से अलग था। मू चेन इसे पहचान लेता है, ये नाइन सन्स डिवाइन लिंगजी है जो कि मू चेन को चाहिए भी अपने ग्रेट सोलर अनडाइंग बॉडी को प्रैक्टिस करने के लिए। ये पूरी इन्फॉर्मेशन लेकर मू चेन अब फिर से वापस आ जाता है। लुओली से पूछती तो क्या बात हुई, क्योंकि मू चेन के चेहरे पर इसने खुशी तो देखा था जब इसकी आंखें बंद थी तो। और मू चेन लुओली को बताता है शायद इस जेनकिंग का भी असली गोल इसीलिए डिवाइन वुड गार्ड था क्योंकि इसके पास ये जेड टोकन है और जिसके अंदर यहाँ पर जो भी ट्रेजर्स हैं और वो कहाँ पर है उनके बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन है। जू हुआंग वगैरह पूछते हैं तो लोकेशन कहाँ पर है उस डिवाइन वुड पैलेस का। मू चेन हंस के कहता है ये टोकन हमें वहां पर लेके जाएगा और शायद कुछ लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन भी हो तो हमें भी थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा और हमें अपना पावर लेवल पहले बढ़ाना पड़ेगा। अब इनके पास क्योंकि डिवाइन इमॉर्टल फ्रूट है तो ब्रेक थ्रू आसान हो सकता है। मू चेन को वहां पर नाइन सन लिंगजी का इन्फॉर्मेशन नहीं मिला था बल्कि एक और चीज का इन्फॉर्मेशन मिला था और वो था एक डिवाइन आर्ट और उसका नाम था lesser divine art heavenly divine wood wheel. और उसके बाद ये लोग एक शांत जगह देखकर अपना कल्टीवेशन शुरू कर देते हैं। मू चेन की आंखें बंद थी और ये फिलहाल वो जो इमॉर्टल फ्रूट था उसे निगल लेता है। अब क्योंकि इसकी फिजिकल बॉडी पहले से ही काफी स्ट्रॉन्गर है तो जब ये ह्यूमन बॉडी डिजास्टर को झेलेगा तो इस पर पड़ने वाला जो टर्बुलेशन होगा वो बाकी लोगों से कहीं स्ट्रॉन्गर होने वाला था। एक गुफा में मू चेन कल्टीवेट कर रहा था और तीन दिन निकल चुके थे और अगर कोई अभी आकर इसे देखे तो इसके बॉडी पर रेड कलर को देखा जा सकता है। नसें इसकी ऐसा लग रहा था बाहर ही है पूरी तरह से और ये काफी पेन में था। समय के साथ मू चेन का बॉडी और ज्यादा लाल होते जाता है और बॉडी से अब तो इसके ब्लड भी बाहर निकलने लगा था।
कैसे भी करके दांत को पीस करके ये पेन को बर्दाश्त कर रहा था। इसीलिए बहुत सारे लोग हेवनली कॉम्प्लीशन लेट फ़ेज़ में ही फंस जाते थे, क्योंकि Human Body DisasterThe लेवल के टर्बुलेशन को बर्दाश्त कर थोड़ा मुश्किल होता था। मू चैन के आसपास एक समय के साथ व्हाइट मिस्ट बन जाता है, तो इसे देखना भी अब थोड़ा मुश्किल था। पेन तो ये फील कर रहा था। इस दौरान एक पंच भी मारता है कि Human Body DisasterThe क्या चीज़ है, मैं भी देखना चाहूँ। इधर मू चैन पेन में था और वहीं आसपास के एरिया एक यंग गर्ल को देखा जा सकता है और ये इसी केव में और अंदर में बैठी हुई थी। ये थी अपनी लुओली, और शायद ये क्योंकि इसने Human Body DisasterThe पहले ही पार कर लिया था, तो ये स्पिरिचुअल एनर्जी डिजास्टर के लिए जा रही थी। धीरे धीरे दस दिन निकल चुके थे। मू चैन अभी भी पेन में था, बॉडी इसकी एकदम लाल थी, पर धीरे धीरे इसकी बॉडी अब टेम्पर्ड हो रही थी। नॉर्मल लोगों के लिए Human Body DisasterThe सात से आठ दिन में खत्म हो जाता है, पर मू चैन की बॉडी पहले से ही काफी पावरफुल थी, इसीलिए अभी भी Human Body DisasterThe को ये पार नहीं कर पाया था। जिसकी बॉडी जितनी ज़्यादा स्ट्रांग होगी उसका पेन उतना ही ज़्यादा होने वाला था और इसके बॉडी से लगातार ब्लड बाहर निकल रहा था। मू चैन सोचता कि कहीं मैं कहीं यही मेरी जर्नी का अंत तो नहीं है, पर ऐसा मैं कैसे होने दे सकता हूँ। मैंने इतना कुछ सहा है, मुझे तो अपनी माँ को अभी वापस से देखना भी है। धीरे धीरे ये दिमाग को शांत करता है और फिर से एक बार कॉन्सेंट्रेट करता है। इधर जू हुआंग और बाकी लोगों को दिखाया जाता है और पलक झपकते पांच और दिन निकल चुके थे। जू हुआंग, जाओ किंगशान और मू फेंगयांग ने अपने Human Body DisasterThe को पार कर लिया था और ये चिंतित इस बात पर थे कि पंद्रह दिन हो गए और लुओली और मू चेन अभी तक बाहर नहीं आए। जाओ किंगशान इस दौरान सोच रहा था कि मू चेन भी तो Human Body DisasterThe के लिए ही जा रहा है, हमारा Human Body DisasterThe तो पाँच एक दिन में खत्म हो गया था, इस मू चेन का इतना लंबा क्यों चल रहा है? तो जू हुआंग इसे बताता है क्योंकि उसकी बॉडी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, तो नॉर्मल लोगों से ऑब्वियस है कि ज़्यादा समय लगेगा। लुओली के बारे में इन लोगों ने अंदाज़ा लगा लिया था कि शायद वो स्पिरिचुअल एनर्जी डिजास्टर के लिए जा रही है। ये काफ़ी खुश भी थे कि इनके टीम का पावर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो फिलहाल ये लोग चुपचाप मू चेन और लुओली का वेट कर रहे थे और इधर बहुत सारे लोग इसी डायरेक्शन में जहाँ पर मू चेन वगैरह कल्टीवेट कर रहे थे इसकी तरफ बढ़ते हैं। फिलहाल यहाँ पर पांच लड़कियों को दिखाया जाता है जो कि काफ़ी सुंदर थे और इनकी जो कैप्टन थी उसका नाम था वैन किंग जुआन। इस दौरान इससे एक इसके साथी कहती, कैप्टन आप जो वो मूचेन वगैरह को ढूंढ रही हो उनका लोकेशन शायद यही है। वैन किंग जुआन इस दौरान मूचेन की टीम पर नजर बना के थी कि पंद्रह दिन हो गए और मूचेन की टीम का पॉइंट बढ़ा नहीं, अभी भी वो वैसे टॉप सिक्सटीन में तो है और न्यूज चारों तरफ फैल चुका है कि मूचेन के पास डिवाइन पैलेस का इन्विटेशन है, तो बहुत सारे लोग इधर आ चुके थे। किंग जुआन इस दौरान अंदाजा लगा लेते, मेरे हिसाब से अगर वो पंद्रह दिन तक जगह नहीं बदले हैं तो पक्का है कि कल्टीवेट कर रहे हैं। इसकी एक साथी कहती क्या हमें उन पर अटैक करना चाहिए? किंग जुआन हंस के कहती है कोई जरूरत नहीं, मुझे भी तो देखना है कि ये ब्लड कैलेमिटी मूच स्पिरिचुअल रोड वाला कितना पावरफुल है और बाकी लोग इस पर अटैक कर रहे हैं तो हमें पता वैसे भी चल जाएगा। इधर ये मन में कहती लुवोली फाइनली मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया। चेहरे पर इसके एक अलग ही मनमोहक स्माइल को देखा जा सकता है। इधर समय बीतते जाता है और बीस दिन के आसपास का समय हो चुका था। मुँह चेन और लुवोली अभी भी बाहर नहीं आए थे। जू हुआंग वगैरह भी सोच रहे थे कि कितना ज़्यादा पेन मुँह चेन ने भी सहा होगा। बीस दिन के आसपास का समय, यानी उसका स्ट्रेंथ सच में काफ़ी पावरफुल था। और अभी तक इनकी रैंकिंग गिर करके चौदहवें नंबर पर जा चुकी थी। पर जू हुआंग बोलता है, कोई बात नहीं, जैसे ही हम लोग निकलेंगे, फिर से हमारी रैंकिंग ऊपर हो जाएगी। और इनको मालूम था कि यहाँ से निकलने के बाद मुचेन डिवाइन वुड पैलेस जाए तो वहाँ पर भी ट्रेजर्स तो मिलेंगे, तब तो असली मज़ा आएगा। और अब हमारा तो अब पावर लेवल भी बढ़ चुका रहेगा। पर इस दौरान ये पावरफुल लोगों के और को फील करते और उस डायरेक्शन में देखने लगते। इनका एक्सप्रेशन अब बदल जाता है। तुरंत ही अपने स्पीयर्स वगैरह को बाहर निकाल लेते और देखते ही देखते यहाँ पर टोटल तीस लोग आते हैं, जिनमें सभी की और पावरफुल ही लग रही थी और ये शायद छह या सात ग्रुप थे और इन तीस में से पंद्रह लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने Human Body डिजास्टर को पार कर लिया है। तीनों यहाँ पर खड़े थे माउंटेन पीक पर और इस दौरान दूर से एक बंदा बोलता तो तुम्हारा कैप्टन मू चैन वो कहाँ पर है? जू वांग बोलता है, तुम हो कौन और क्या करना चाहते हो? अब ये बंदा रिप्लाई देता है कि मेरा नाम चेंगजी है और ये हंस के कहता है, हम क्यों आए हैं तुम्हें पता चली जाएगा। और मैंने ऐसा सुना है कि डिवाइन कोटा जो डिवाइन वुड पैलेस वाला है, जो कि जैन किंग का होना चाहिए था, वो मूचेन के पास है। जू वांग कहता है, अफसोस है कि तुम वो चीज़ हमसे छीन नहीं पाओगे। बेसिकली ये मूचेन और लुओली को बात करके और ज़्यादा समय देना चाहता था। ये सुनकर के चेंगजी कहता है, इवन तुम्हारा अगर वो मूचेन भी होता ना तो उसकी इतनी औकात नहीं थी कि मेरे सामने वो ऐसे बात करे। और ये चेंगजी अपने साथियों को आदेश देता है कि बंदी बना लो इन्हें। अब ये पाँच लोग आगे बढ़ते हैं और इन पाँचों ने Human Body डिजास्टर लेवल को पार कर लिया था। अब ये तीन लोग थे और थ्री वर्सेस फाइव का बैटल था। उधर वैन किंग जुआन के साथी उससे पूछती कि कैप्टन ये तो तीन ही लोग, पाँच को कैसे संभालेंगे, हमें कुछ करना चाहिए क्या? किंग जुआन फिर से मना कर देती है और कहती है वो ब्लड कैलामिटी मूच उसे हराना इतना आसान नहीं है, तो वेट करते हैं और देखते हैं। इधर चेंगजी की नज़र वो जो माउंटेन के अंदर गुफा था उस पर पड़ती है, जहाँ से एक स्पिरिचुअल एनर्जी को फील कर सकता था और ये चिल्लाता है कि मू चैन बाहर आओ। और ये अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी से वो जो दो माउंटेन केव्स थे उन पर अटैक करने लगता है। जू हुआंग वगैरह अब कुछ कर भी नहीं सकते थे क्योंकि अपने बैटल में बिजी थे। चेंगजी अपने पावरफुल फोर्स से माउंटेन जो कि बंद था उसे खोल देता है और एक पावरफुल अटैक से खुले हुए माउंटेन केव के अंदर अटैक कर देता है। चेंगजी बहुत दिमाग लगा रहा था कि अंदर अगर कोई भी टर्बुलेशन अपने ब्रेक कर रहा हो तो माउंटेन को ही गिरा करके मैं उसे इंजर्ड कर दूँगा। और ये अपने बाकी साथियों को आदेश देता है कि अंदर जो भी हो उसे निपटा दो। और तुरंत ही तीन लोग अंदर की तरफ बढ़ते हैं और इन तीनों ने Human Body डिजास्टर को पार कर लिया था। ये तीनों अंदर तो जाते हैं पर अंदर से कोई मूवमेंट होता नहीं और अंदर एकदम खतरनाक लेवल का अंधेरा था। ऐसा लगा मानो ये तीनों एंटर किए हो और इन्हें किसी ने निपटा दिया हो।
और बड़ी बात तो ये है कि तीन लोग जो कि ह्यूमन बॉडी डिजास्टर लेवल पर है, इन्हें एक ही अटैक में कौन निपटा सकता है। अब चेंगजी चिल्लाता है कि नॉर्दर्न एकेडमी के लोग बस छिपना जानते हैं, और जैसे ये बोलता है तीन लोग उस गुफा से बाहर आके गिरते हैं और इन तीनों की हालत एकदम खराब थी और साथ में पैर के चलने की आवाज आती है और एक बंदा बाहर आता है और इसे देखकर लोग इस समय शॉक्ड थे। इसका जो बॉडी था वो ब्लड से थोड़ा बहुत सना हुआ था और इसके चेहरे पर एकदम भी इमोशन था नहीं। मुँह चैन का जो अपर बॉडी था उस पर इसने कपड़ा पहना नहीं था, तो इसके पैक्स वगैरह देखे जा सकते हैं। अब माउंटेन पीक पर खड़ी वो दो लड़कियां यानी पीनेर और लिए इसे देखकर कहती है ये तो सच में काफी सुंदर है। वैन किंग जुआन भी पहली बार मुचेन को देखती है और कहती है ये ब्लड कैलामिटी मुचेन है, दिखने में तो काफी भोला भाला दिखता है और हैंडसम। अब क्योंकि ये ज्यादा पावरफुल थी शायद, तो मुचेन के पावर लेवल को ये देख लेती कि ये तो अभी बस ह्यूमन बॉडी डिजास्टर लेवल पर है। इधर मुचेन चेंगजी से कहता है कि क्या तुम्हें तुम्हारे बड़ों ने सिखाया नहीं कि जब कोई कल्टीवेट कर रहा हो तो उसे डिस्टर्ब नहीं किया जाता है। चेंगजी कहता है तो तुम हो मुचेन, इस ग्रुप के कैप्टन, और ये तुरंत ही डिवाइन कोटा को मांगता है। मुचेन बदले में कहता है अपने पॉइंट्स मुझे दे दो, नहीं तो तुम सभी को पीटना पड़ेगा। ये सुन करके वो जो ट्विन सिस्टर्स थी वो ऊपर से हंसने लगती है। चेंगजी को और गुस्सा आता है कि मेरा मजाक उड़ाया जा रहा है और ये सोचता है मेरे साथ पंद्रह लोग हैं जो ह्यूमन बॉडी डिजास्टर लेवल पर है और ये लड़का अभी भी उछल रहा है। और ये तुरंत ही बाकियों को भी चिल्लाता है कि आक्रमण। इतने सारे लोगों को आते हुए देख भी मुचेन एकदम शांत खड़ा था और उधर दोनों ट्विन बहन एक साथ कहती है ये लड़का पागल है क्या, वो लोग अटैक कर रहे हैं और ये उनको डॉज भी नहीं कर रहा है। वैन किंग जुआन जो कि इनके बगल में खड़ी थी वो देख करके कुछ तो देख करके एकदम फ्रीज हो जाती है और उन पंद्रह लोगों का अटैक इधर मुँह चैन पर पड़ता है, एक धूल सा हो जाता है और मुँह चैन थोड़ी देर में जब धूल शांत होता है तो वहीं पर खड़ा था। चेंगजी जो कि पहले हंस रहा था इसकी भी हंसी रुक जाती है। मुँह चैन इधर अपने बॉडी पर मानो धूल झाड़ रहा हो कि चलो हो गया हो गया। चेंगजी अपने बाकी साथियों को अब फुल फोर्स पर अटैक करने को बोलता है, पर जैसे ही बोलता है अचानक से एक स्वॉर्ड ऑरा को फील किया जा सकता था और ये ऑरा सामने वाले माउंटेन को दो भागों में बांट देता है और यहाँ पर एक सुंदर लड़की को देखा जा सकता है जिसके हाथों में तलवार था और ये थी अपनी लुओली जो कि स्पिरिचुअल एनर्जी डिजास्टर को पार कर चुकी थी। और इधर वैन किंग जुआन भी इस लड़की को देखती है और कहती है लुओली फाइनली फाइनली मैंने तुम्हें दोबारा देख ही लिया।